शूरी चुपे आता बच्ची को बूलाता उसे तू डराता गला भी दबाता नहीं सी जान को यू मसलता जाता किसी को बीदेक नाड़ा तेरा खुल जाता यही इजद है तो फिर इजद कि तैरी ऐसी की तैसी है यह श्र्लंका क्वार लिड़ती है अब इसको बहर निकाल दे है पोर्ट से मरें जांगा मत मरेंगा मैं अपनी इंबसिट होंगी अब अब छोड़ता याद कभी राज चलते वे किसी ने आपको किसी जगा पर हाथ लगाया यह एक दफानी दो दफानी कभी आप बस में चड़े हो आपको डर लगाओ क कोई मेरे पीछा के खड़ा हो जाएगा ने मुझे लगता है कभी माल रोट पे इतने रश में चल रहे हो और आपको कि बाएक गज तो शुकर मनाओ कि आप लोगों का जनम हिंदुस्तान में हुआ है देखिए इसलाम के नाम पर पाकिस्तान में महिलाओ की इसलामिक महिलाओ की कि क्या सीथी निया हुँ स्रिलंका से महिला आई थी उसके साथ यानी यानी कि जाहिलों ने क्या कर दिया है वही वो रो रही है चिला रही है और कानून तो है नहीं कुछ भी वह साप लोग वीडियो देखिए लाइक जुरूर करें वीडियो को और अपने दोसे पर जुरूर रखे वीडियो सुरू करते हैं लगता है उसकी बाती सुरी जज ने पैसे कहें पैसे कहाके उसको दे दिये मेरी घोद जाड़नी है अमजद जो भी है तो अल्ला से पाएगा रोज़े के हालल मेदली बदवाओ मांग रही हूं तुम मरेगा गंदी मोत मरेगा मैं पने इमबसे जोंगी है यह वाइन नहीं प किया दा अधिया यह वाज़े कर देते हैं तो अधिया और यह वाज़े के बन्द करते हैं मुझा डल लगता है तो जो बहुता है उससे दी सुना दी अपनी सुना दी उसका बाप ले गया, अब मैंने इधार कॉट में अप्लाई किया, सारा कुछ किया, बच्छे मुझे देखिये, मैंने बुचा चलो बच्छे, कहते हैं, ममा वो लो कोश्य में बंद कर देते हैं, मुझे दर लगते हैं, मैंने आप उनके तरफ नहीं जाओगे, मैंने फिर ले जाओगे, जोड़ जोड़िए, महाँ बाद कर दो, पैसे खाएं में जज में, असल वाद हो यह है, अमजद रफीक जोभी है, कहों है? अमजद रफीक, अमजद रफीक, अल्ला से पाएगा, माँ के गोद ओडारीया दरा, कुछ अपी नहीं रहना केस क्या था सुना इस बचे है चाहि के पिस्सादा रफीक, माँ किया है, मेरे आरा, किया। जुज देश फासाद का पाइछ के अपन शादाय हमान वोड़ा बड़ो ये से त्क यह था से भीट tracing, मेरे gospels देशेय। और मेरे बापने जब मेरे शादी करवाई है, वी गोट नो कि उनके बास एक 70 भी नहीं है अपनी, और जिस घर में वो रहते थे जो वो घर कहते थे अपने है वो किसी रेंट का ज़ा, फ्रोड होने के पार, उनने हैं, उनका का मैं अब आती हूं, तेरा करोड रुपे का भी यह रिसनली पठानों के साथ, उसका बाप मलिक इमरान हसन, जो कहते है, एक्स एडवाइजर ओफ परवेज इलाही, 2016 में शादी होई, अब 2024 है, जगड़ा किस बात पर हुआ, मुझे मेरे जो देवर है, उसने मुझे वाइपरों के साथ मारा था, जिसे मेरे थर्ड बेटे जगे अधाना था, जगे शादीटके मेरेच सेसें कोट से, मेरे बच्चे मुझे मुझे संदे अधर मिले थे था, जो के इंड़ है, इस यह लिए रही था, जूदे बच्छे के बटेंगे पां के साल, वोगशन आप उच्छे मुझे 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 जाएं मुझे निग द फैसली से गलब तरीके से कैसे किया हाओ के इन जो जग सुट ने गें इने दिए को अचे अच्टे हुआ और मुझे वाइस मुझे जा राजा तक मैं इने इना के इन यह भूप म्यासन भी जे सकता हूँ मैं कब वोंकर फूजी बहुत सहथा वो रो रहा था यू कना आस अलवर दिया वो सारे कोई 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 पोली सारा को या रहा है आप क्यो रो हो रहे हो इस सेंगे कुछ भी नहीं कितनी देर बार बच्छों से आपकी मुझादा है इस अराउंड लाइक फ्यू देज अगो और उसको इतने बुरे तरीके से ड्राया हुआ है वाश्र में बंद करते हैं पता नी कि मेरी एंबसी को में टच मेलूंगी मैंसे जो जो होगा मैं करूंगी बच्छों को अगर बच्छों कोषिछ ने जागे कुछ मेरी किसी ने सूनी ही यह मैं किसी ने सूनी ही यह किसी ने क्या को सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्ता आप लोगन देखा यानि कि वही पाकिस्तान पापिस्तान कहें तो गलत नहीं होगा देखिए जो भई हम पहली बात कोई कहेंगा कि यह वीडियो दिखाई हमें क्या इसी से लेना देना है हमें क्या फाइदा देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जो बंदे कहते हैं कि बही एक शिर्फ एक कोमुनिटी के लिए कोई देश बना दे और डिफरेंट कोमुनिटी के लिए देश हो तो वो कैसे चलता है बही देश चलता है उसके पाकिस्तानियों की भासाम भूले तो हुकुमरान अपनी भासाम कहें तो कोई गोर्मिंट या सरकार ये कह सकते हैं सरकार कैसे लाती नियम कानून कैसे होते हैं भारत सरकार की बात करेंगे बीते दस सालों में जो कारियाय भारत के अंदर वुए है मैं वो एक दो बता हूँँ, आप लोगों से सबसे बड़ा कारिया है, अगर पाकिस्तान भारत की बात कर ले, तो भाई तीन तलाक, ट्रिपल तलाक जो कानून है, वो भारत के अंदर आया है इससे एक तरह से हमारी मुस्लिम बैने पिछडी हुई थी जो समाथ से वो आज एक कानून के जहरे में आगी यानि कि देखें सबसे बड़ी बात तो होती है कि आप जिस देश में रहते हो वो उस देश में महिलाओ को पुर्षों को बच्चों को सेम समान अधिकार मिले शेम उनकी पॉजिशन में ले ना कि वही ऐसा ना कि किसी भी देश में महिलाओ को कमज़ोर समझा जाए कि देखें आज भारत की बात कर ले तो अभी जो इलेक्शन का दोर चला हुआ है उसके अंदर भी है जो महिलाओ है जो उनको टिकेटे मिली है MP के लिए और आएंगे ज जो अपने खर को कुछ समबाल सकती है यह है भारत किस्थी ते और पाकिस्तान की ता आप लोगों ने देख लिए होगा आप लोग क्या रहे हैं कि मुझरा के जैंजवार जैश्राम की